नमस्कार आंगनबाड़ी सेविका सहायिका मिनी बहनों, आप लोगों का हमारे आंगनबाड़ी न्यूज़ चैनल में स्वागत है। हमें जो खबर लेकर आए आंगनबाड़ी बहनों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण, एक बहुत बड़ी जो है कि खबर निकल कर आ रही है। जैसा कि हम आपको बता दें कि ये खबर जो निकल कर आ रही है पोषाहार वितरण से संबंधित जो है कि ये बड़ी खबर निकल कर आ रही है। तो आइए हम इसको पूरे विस्तार से देखते हैं। उससे पहले आप हमारे वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिए। आइए हम आपको सीधा खबरों की तरफ ले चलते हैं। जैसा कि हम आपको बता दें कि एक खबर जो निकल कर आ रही है वो जो है कि खबर जो है कि पोषाहार वितरण को लेकर जो है कि निकल कर आ रही है। यहाँ पे आपको हेडलाइन दिख रहा होगा कि लाभार्थियों की संख्या में खेल होगा ख़त्म। तो जो लाभार्थियों की संख्या थी उसमें जो है कि गड़बड़ी पाई जा रही थी, उसकी अब जो है कि यहाँ बताया जा रहा है कि वो खेल जो है कि ख़त्म कर दी गई है। ये खेल जो है कि किस तरह से ख़त्म की गई है, आइए इसको देखते हैं। जैसा कि यहाँ पे दिख रहा होगा कि पोषाहार वितरण आंगनवाड़ी केंद्रवार तैयार होगा लाभार्थियों का डिजिटल डाटा। तो अब आंगनवाड़ी केंद्रवार जो है कि तैयार किया जाएगा, जो डाटा तैयार किया जाएगा वो जो है कि डिजिटल डाटा तैयार होगा। ये डाटा जो है कि किस तरह से जो है कि डिजिटल तैयार किया जाएगा, इसको फिट कैसे किया जाएगा, ये बातें यहाँ पे बताई जा रही है। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि बाल विकास सेवा एवं पुष्टाहार विभाग में अब पोषाहार के लाभार्थियों की संख्या घटाने बढ़ाने का खेल खत्म करने की तैयारी, इसके लिए आंगनवाड़ी केंद्रवार डिजिटल डाटा तैयार किया जाएगा। यहाँ पे बताया जा रहा है कि कॉमन सर्विस सेंटर की मदद से लाभार्थियों की संबंधित जानकारी डिजिटल रूप में तैयार की जा रही है। इसमें लाभार्थियों की संख्या, उसके परिवार के किसी सदस्य का मोबाइल नंबर भी जो है कि दर्ज होगा। इसमें उसका वास्तविक सत्यापन किया जाएगा, जिसके द, इस, जिससे दरअसल दरअसल लाभार्थियों की संख्या बढ़कर अधिक पोषाहार आवंटन कराने के खेल में बड़े पैमाने पर होने वाले शिकायतें मिल रही थी। तो जैसा कि यहाँ पे बताया जा रहा है कि लाभार्थियों की संख्या जो बढ़ाकर पोषाहार को अधिक लिया जा रहा था, वो जो है कि कई बार जो है कि शिकायतें मिली हैं, जिसको लेकर जो है कि अब ये बताया जा रहा है कि जो डाटा फीड किया जाएगा वो जो है कि डिजिटल डाटा तैयार किया जाएगा, जिससे ये घटाने बढ़ाने की संख्या जो थी वो जो है कि कम हो जाएगी, अब ये जो है कि नहीं हो पाएगी। तो इस तरह से जो है कि आंगनबाड़ी केंद्रों में पोषाहार वितरण को लेकर जो है कि ये कई बार जो है कि शिकायतें मिली थी विभाग को कि आंगनबाड़ी केंद्रवार में जो है कि संख्या को बढ़ा दिया जाता है, उसको घटा दिया जाता है। इस, इसके संबंध में बताया जा रहा है कि अब जो है कि डाटा जो है कि डिजिटली फीड किया जाएगा। यहाँ बताया जाएगा कि श्रेणीवार तैयार होगा लाभार्थियों का डाटा। योजना के तहत पोषाहार प्राप्त करने वाले लाभार्थियों को छः महीने से तीन वर्ष व तीन वर्ष से छः वर्ष के बच्चे, ग्यारह से चौदह वर्ष तक की स्कूल जाने वाली किशोरियों और गर्भवती धात्री महिलाओं को भी जो है कि इसमें शामिल किया गया है। तो इस तरह से ये बताया जा रहा है कि इसमें परिवार का एक मोबाइल नंबर भी जो है कि फीड किया जाएगा और जो है कि इसमें छः माह से तीन वर्ष तक के अलग और तीन वर्ष से छः वर्ष तक के अलग और जो है कि ग्यारह वर्ष से चौदह वर्ष की स्कूल जाने वाली किशोरियों, गर्भवती महिला एवं धात्री महिलाओं की अलग अलग जो है कि ये सूची बनाई जाएगी, जो डाटा ये फीड किया जाएगा, अब ये डिजिटल होगा। तो इस तरह से जो है कि पोषाहार से रिलेटेड जो है कि खबर निकल कर आ रही है, जो कि हम आपको पूरे विस्तार से दिए हैं। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिए। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।